Hello friends, सो इस video में हम क्लास टेंथ का जो बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम हुआ था मैट्रिक का, उसके प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये जो video है इसमें हम 2021 में जो सेकेंड सिटिंग में हिंदी की एग्ज़ाम हुई थी उसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। इसमें जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उनकी संख्या है सौ और सौ संख्या में से आपको पचास सॉल्व करने होते हैं। बट ये जो ट्यूटोरियल है इसमें हम पूरे सौ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। एंड हो सकता है कि जो एक सीरीज है, जैसे कि ये सेटिंग सिटिंग की एक सीरीज होगी, एक प्लेलिस्ट होगी जिसमें एक से ज़्यादा video होंगे। तो मैंने क्या किया है कि अपने यूट्यूब चैनल पे एक प्लेलिस्ट बना रखा है जिसका नाम मैंने रखा है class tenth Hindi question bank second sitting 2021 for Bihar board. इसके अंदर आपको इससे रिलेटेड, जैसे मैं अभी सेकेंड सिटिंग के लिए video बना रहा हूँ, तो इससे जो सेकेंड सिटिंग का video, सेकेंड सिटिंग के जितने भी क्वेश्चंस होंगे उस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। यदि एक से ज़्यादा video होता है तो वो आप उस प्लेलिस्ट में जा कर के एक्सेस कर सकते हो। इसी तरीके से मैं फर्स्ट सिटिंग का भी बनाऊंगा, तो आप उसका भी उसी तरीके का आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा। तो चलिए हम इन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो क्या कहता है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था। ओके, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? मध्य प्रदेश में। ये I think आप सभी को पता होगा। दूसरा जो क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा, पहले क्वेश्चन देख लेते हैं कि अनुमति शब्द का पर्यायवाची निम्न में से क्या है। अनुमति शब्द का पर्यायवाची, पर्यायवाची कहने का मतलब होता है कि दो शब्द जिसका मीनिंग एक हो, तो अनुमति को हम क्या बोलते हैं, सहमति भी बोलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सहमति। रक्षा शब्द का विलोम क्या है? विलोम कहने का मतलब है उल्टा, तो उल्टा जो है रक्षा का वो क्या हो जाएगा, विनाश। नलिन विमोचन शर्मा द्वारा लिखित कहानी निम्न में से कौन है? नलिन विमोचन शर्मा द्वारा लिखा कहानी जो है वो है बीस के दांत। मैक्स मूलर का जन्म कब हुआ था? मैक्स मूलर का जो जन्म है वो हुआ था 1823 ईस्वी में। सर विलियम जोन्स समुद्री यात्रा करते हुए भारत कब पहुंचे थे? ओके, सर विलियम जोन्स समुद्री यात्रा करते हुए अठारह में भारत पहुंचे थे। आनंद दास का पोथा उपन्यास किस लेखक की कृति है? आनंद दास का जो पोथा है हजारीदास त्रिवेदी ने इस उपन्यास को लिखा था। वास्तविक शब्द में प्रत्यय है। प्रत्यय क्या होता है? जो शब्द के अंत में लगता है, तो इसका प्रत्यय क्या हो जाएगा, इक। ओके, नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निर्लज अपराधी किसे कहा, किसे कहते हैं? निर्लज अपराधी को कहते हैं नाखून को। निह उपसर्ग के योग से बना शब्द कौन सा है? निह उपसर्ग के योग से बना हुआ शब्द जो है वो है आपका नियम। भारतीय लिपियों की कहानी पुस्तक के रचयिता कौन है? भारतीय लिपियों की कहानी के पुस्तक के जो रचयिता है वो है गुणाकर मुले। कौन है? गुणाकर मुले। बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी तथा इसकी विधियाँ बोलियाँ किस लिपि जाती है, किस लिपि से ली गई है? ये क्वेश्चन गलत होगा, किस लिपि से ली गई है? ओके, तो ये होगा देवनागरी। लेखक अमरकांत ने हाई स्कूल की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? हाई स्कूल की शिक्षा अमरकांत जी ने कहाँ से प्राप्त किया था? बलिया से। बहादुर कहाँ से भाग के आया था? बहादुर जो है नेपाल से भाग के आया था। इज्जत शब्द कौन सा लिंग है? इज्जत शब्द जो है स्त्रीलिंग है। त का उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? त का उच्चारण हम कहाँ से करते हैं? दांतों से करते हैं, दंत से। बहादुर शीर्षक कहानी में किशोर कौन था? बहादुर शीर्षक कहानी में किशोर जो है वो लेखक का पुत्र था। रामविलास शर्मा का जन्म कब हुआ था? रामविलास शर्मा का जन्म जो है उन्नीस सौ बारह ईस्वी में हुआ था। परंपरा का मूल्यांकन है, परंपरा का मूल्यांकन क्या है? परंपरा का मूल्यांकन निबंध है। जीत जीत मैं निरखत हूँ पाठ के लेखक कौन है? जीत जीत मैं निरखत हूँ इसके पाठ के लेखक हैं पंडित बिरजू महाराज। मछली शीर्षक कहानी के रचयिता कौन है? मछली शीर्षक कहानी के रचयिता रचयिता है विनोद कुमार शुक्ल। निम्न में नरक शब्द का विशेषण कौन है? नरकीय। निम्न में आँख शब्द का पर्यायवाची कौन है? पर्यायवाची मतलब आपको समझ में आ ही रहा होगा, जो दो शब्द जो जिनका मीनिंग एक ही हो, तो आँख को हम लोचन भी कहते हैं। बंधन शब्द का विलोम क्या है? बंधन मतलब आ, बंधन मतलब किसी का बाउंडेशन, एंड इसका विलोम मतलब उल्टा क्या हो जाएगा? मुक्ति। अमीरुद्दीन नाम किसका था? अमीरुद्दीन जो नाम था वो था बिस्मिल्लाह खां का। किनका नाम था? बिस्मिल्लाह खां का नाम था अमीरुद्दीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
तो ये आपको सभी को पता ही होगा, महात्मा गांधी के पिता का नाम क्या था? आप कमेंट में लिख के बताइए मुझे। तो महात्मा गांधी के पिता का नाम था करमचंद गांधी। ओके। कम खाने वाले के लिए एक शब्द है, जो व्यक्ति कम खाता है उसको क्या बोलते हैं हम? अल्पाहारी। बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड कब प्राप्त हुआ था? बिरजू महाराज को जो संगीत नाटक अकादमी अवार्ड है वो 19 साल की उम्र में ही उनको मिल गई थी। ओके। छात्र शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? छात्र, छात्रा, तो छात्रा हो जाएगा। गुरु नानक की पत्नी का नाम क्या था? सुलक्षणी। गुरु नानक जी जो थे उनके पत्नी का नाम था सुलक्षणी। बेमन शब्द कौन सा समास है? बेमन शब्द जो है नैया समास होता है। बेमन समास कौन सा होता है? नैया समास। प्रेम आईनी श्री राधिका शीर्षक कविता के कवि ने माली मालिन किसे कहा? तो माली मालिन जो है राधा कृष्ण को कहा। गुरु नानक किस मार्ग के कवि हैं? गुरु नानक जो हैं वो निर्गुण भक्ति मार्ग के कवि हैं। इन मुसलमान हरिजन पौ कोटिन हिंदू वारिये किसने कहा था? ये जो शब्द है ये कहा था रसखान ने। रसखान ने ये कहा था, इन मुसलमान हरिजन पौ कोटिन हिंदू वरीय रसखान ने कहा था। मीर मुंशी ने किस कवि का वध किया था? मीर मुंशी जो है इन्होंने धनानंद धनानंद का वध किया था। मीर मुंशी ने किसका वध किया था? धनानंद का। रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर कहाँ के रहने वाले थे? रामधारी सिंह दिनकर जो हैं बिहार के रहने वाले थे। सुमित्रानंद पंत के अनुसार भारत माता किसकी मूर्ति है? सुमित्रानंद पंत के अनुसार भारत माता जो मूर्ति है वो उदास घाटी का प्रतीक है। भारत सौभाग्य किनका प्रसिद्ध नाटक है? भारत सौभाग्य जो है प्रेमघन का प्रसिद्ध नाटक है। किनका है? प्रेमघन का। स्नेह को मार्ग रेखांकित शब्द में कारक कौन सा है? इसमें कर्म। व्यायाम शब्द का संधि विच्छेद। व्यायाम शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? वी जो आयाम। दही वाला मंगम्मा किस भाषा से अनुदित कहानी है? दही वाला मंगम्मा जो है कन्नड़ भाषा से अनुदित है।
ढहते विश्वास कहानी के संपादक कौन है? ढहते विश्वास संपादक की कहानी के हैं जो रचयित कहानी के जो संपादक हैं वो हैं सातकोरी होता। सातकोरी होता ढहते विश्वास के संपादक हैं। काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास है? काला पानी जो है ईश्वर पेटलीकर का उपन्यास है। किनका है? ईश्वर पेटलीकर का। अंदर किसी को देखने जाने का नियम नहीं है, यह किसने कहा था? ये कहा था मेट्रन ने। मंगू की भर्ती के लिए माँ ने किसे पत्र बुलाया था? पत्र लिखकर बुलाया था। तो मंगू की माँ ने अपने बड़े पुत्र को पत्र लिख के बुलवाया था। फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। फोर्टी सिक्स क्या कहता है कि लक्ष्मी के बड़े लड़के का नाम क्या था? लक्ष्मी का जो बड़ा लड़का था उसका नाम था अच्युत। स्वेच्छा सेवक दल का गठन किसने किया था? स्वेच्छा सेवक दल का गठन गुणनिधि ने किया था। किसने किया था? गुणनिधि ने। लक्ष्मण कहाँ नौकरी करता था? लक्ष्मण जो है मद्रास में नौकरी करता था। मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या था? मंगू की बड़ी बहन का नाम कमू था। किस दिन सीता को लगा कि लायसी बिल्कुल फीकी है? तो ये ना नाहर सिंह जी वाले दिन सीता को लगा था कि लायसी बिल्कुल फीकी है। ओके, तो इस video में हम पचासी क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि video काफ़ी बड़ी हो जाएगी। नेक्स्ट video में हम और पचास क्वेश्चन करेंगे। सो ऐसे video यदि आपको हेल्पफुल लग रहा हो तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में लिख के बताइए कि सर मुझे और भी और भी जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके भी इस तरीके का video चाहिए जिसमें मैं previous question bank का आंसर आपको बता सकूं। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। video देखने के लिए thank you.